अस्सलाम वालेकुम। जो आज टॉपिक हम डिस्कस करेंगे ये है Woodward fieser rule. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है UV-Visible spectroscopy के अंदर। अब इस रूल की आप इंपॉर्टेंस यहाँ से पता लगा सकते हो कि एक आप पूरा एक्सपेरिमेंट करते हो, किस तरह एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हो कि देखो मैंने एक एनालाइट लिया सेल के अंदर या क्यूवेट के अंदर, इसके अंदर से मैंने रेडिएशन गुजारी, पूरे का पूरा मैंने एक्सपेरिमेंट किया, इसमें से रेडिएशन गुजारी, रेडिएशन गुजारने के बाद कुछ यहाँ पे जज़ब हो गई। अब कौन सी वेवलेंथ पे, उसको लैम्डा मैक्स कहते हैं, कौन सी वेवलेंथ पे मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस हुई है, ये हम एक्सपेरिमेंटली पता कर रहे होते हैं। लेकिन वुडवर्ड दो साइंसदान थे, इन्होंने एक रूल बनाया, उन्होंने कहा जी आप एक्सपेरिमेंटली पता कर रहे हो किसी भी कंपाउंड की लैम्डा मैक्स को, आप इसको थ्योरेटिकली भी पता कर सकते हो। मतलब आप कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे, आपको सिर्फ कंपाउंड का नाम पता होना चाहिए, आप उसका लैम्डा मैक्स खुद कैलकुलेट कर लोगे। इस लिहाज से ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसमें सारी की सारी कैलकुलेशन है। मैक्सिमम बच्चों की इसमें प्रॉब्लम होती है, कोशिश करेंगे इसमें कोई प्रॉब्लम ना रहे। पहले थोड़ा सा लेंथी टॉपिक मैं पहले बता दूं, थोड़ा सा लेंथी टॉपिक है। स्टार्टिंग हम बिल्कुल बेसिक से करेंगे, कुछ टर्म्स हैं उन टर्म्स को एक्सप्लेन करेंगे, जैसे homo annular dienes, hetero annular dienes, diene होती क्या है, ये सारी की सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। अच्छा याद रखिएगा इस टॉपिक का एक और नाम भी है, इस तरह भी आपको एग्जाम में अगर आ जाए तो आपको पता हो कि ये Woodward fieser rule ही है। यह empirical, empirical rule for the calculation of, for the calculation, calculation of absorption maxima, absorption maxima, absorption maxima को कैलकुलेट करने के लिए जो रूल है इसको हम नाम दे रहे थे Woodward fieser rule. ये इसी टॉपिक का सेकंड नेम है। सही, absorption maxima को आप लैम्डा मैक्स से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, लैम्डा मैक्स से भी आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हो। लो जी, अब इस रूल को स्टार्ट करने से पहले चंद एक टर्म सीख लो, उसके बाद इस रूल के ऊपर जाएंगे। तो सबसे पहली जो टर्म है वो है जी एलिसाइक्लिक डाइइन। सबसे पहले डाइइन समझ लो, डाई ईन्स क्या होती हैं। अच्छा, डाइइन याद रखिएगा, हमारे पास ऐसे कंपाउंड हैं जिसके अंदर डबल बॉन्ड हो, ये डाई मीन होता है टू, ईन मतलब होता है डबल बॉन्ड, ईन मतलब होता है डबल बॉन्ड। ऐसे कंपाउंड जिसमें डबल बॉन्ड मौजूद हो उसको डाई ईन का नाम देंगे। कौन से compound? Those compound, those compound having double bond, having double bond, जिसमें डबल बॉन्ड मौजूद हो, इसको हम नाम दे रहे थे is called, is called diene. ये हमारे पास डाइइन कहलाते हैं। इसके बाद इससे रेलिवेंट एक और टर्म है, एक होती है जी conjugated diene, conjugated डाइइन। अब कॉन्जुगेटेड डाइइन्स कौन सी होती हैं? कॉन्जुगेशन आपने पढ़ी होगी जी, बेंजीन के अंदर कॉन्जुगेशन पाई जाती है। कॉन्जुगेशन का मतलब क्या होता है? देखो बेंजीन की स्ट्रक्चर कुछ इस तरह की होती है, ये आपके पास बेंजीन की स्ट्रक्चर है, इसमें देखोगे ना double bond single bond double bond single bond double bond single bond, इसी चीज़ को हम कॉन्जुगेशन का नाम दे रहे होते हैं कि इसमें आपका double bond single bond double bond इस तरह कॉन्जुगेशन मौजूद हो, और साथ में क्या हो जी, di mean two, ene mean double bond, यानी कि दो डबल बॉन्ड हो और उसमें कॉन्जुगेशन मौजूद हो, उसमें कॉन्जुगेशन मौजूद हो, सही है। अब ई एन ई वर्ड आपने पहले पढ़ा हुआ है, मैं फिर एक दफ़ा बता दूं, E N E, A N E जहाँ पे हो उसका मतलब होता है single bond, E N E word जहाँ पे आ जाए उसका मतलब होता है डबल बॉन्ड, और जहाँ पे वाई एन ई आ जाए उसका मतलब होता है ट्रिपल बॉन्ड, कहीं पे भी आपको नज़र आ जाए। अब ऐसा डाइइन या अल्कीन्स जिसमें डबल बॉन्ड कॉन्जुगेशन के साथ मौजूद हो इसको कॉन्जुगेटेड डाइइन्स कहते हैं। Those alkenes having, having two double bonds, two double bond, जिसमें दो डबल बॉन्ड मौजूद हों इन कॉन्जुगेशन, कॉन्जुगेशन इसको हम नाम दे रहे, दे रहे होते हैं इज कॉल्ड कॉन्जुगेटेड डाइइन। मसलन मैं यहाँ पे एग्जांपल दे देता हूँ, ये मेरे पास एग्जांपल है, डबल बॉन्ड, फिर कार्बन, कार्बन के बाद सिंगल डब-, सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड। देखो पहले डबल बॉन्ड आया, फिर सिंगल बॉन्ड आया, फिर डबल बॉन्ड आया, फिर इसके आगे हमारे, हमारे पास क्या आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड। ये हमारे पास है जी कॉन्जुगेटेड डाइइन। बस ये सिंपल सी बात याद रखिएगा, सही। अब ज़रूरी नहीं है यही कॉन्जुगेटेड डाइइन हो, ये भी कॉन्जुगेटेड डाइइन है। ये देखो इस तरह, ये सिंगल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड, यानी यहाँ पे भी कॉन्जुगेशन पाई जा रही है, इसको भी हम कॉन्जुगेटेड डाइइन कह सकते हैं, सही। आगे हमारे पास कॉन्जुगेटेड डाइइन की मजीद टाइप्स आ जाती है, कुछ रिंग के अंदर हो सकती हैं, कुछ हमारे पास स्ट्रेट चेन में हो सकती हैं, ब्रांच चेन में हो सकती हैं। इसी लिहाज से हमारे पास दो टा-, टाइप हैं। पहली type alicyclic conjugated diene, alicyclic conjugated, conjugated diene, यानी ऐसी डाइइन डबल बॉन्ड मौजूद हो जिसमें आपका स्ट्रेट चेन इन्वॉल्व हो। एलिसाइक्लिक का मतलब है स्ट्रेट चेन, एलिसाइक्लिक का मतलब होता है जिसमें स्ट्रेट चेन हो, स्ट्रेट चेन के अंदर सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड मौजूद हो, इसको हम कहेंगे एलिसाइक्लिक कॉन्जुगेटेड डाइइन। एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ, C H two double bond C H single bond C H double bond C H two. देखो हमारे पास double bond single bond double bond, ये आगे फिर अगर आप बनाना चाहते हो सिंगल बॉन्ड बना सकते हैं। ये हमारे पास एलिसाइक्लिक कॉन्जुगेटेड डाइइन की एग्जाम्पल आ गई है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो टर्म आ जाती है वो है एनुलर डाइइन। नेक्स्ट है एनुलर annular dienes. अब एनुलर डाइईन्स कौन सी होती हैं? ऐसी डाइईन्स जिसमें डबल बॉन्ड रिंग के अंदर मौजूद हो, those diene, those dienes in which, ऐसी डाइईन्स जिसमें double bond is present, double bond is present, is present inside the ring, inside the ring, जिसमें डबल बॉन्ड आपका रिंग के अंदर मौजूद हो, इसको हम कहते हैं एनुलर डाइईन। मसलन मेरे पास ये एनुलर डाइईन है, रिंग है, इसके अंदर डबल बॉन्ड मौजूद है। ये भी एनुलर डाइईन है। आगे इसकी मज़ीद दो टाइप्स हैं, वो भी देख लेते हैं। सही, ये भी हमारे पास क्या है, एनुलर डाइईन है। दो मैंने रिंग बनाई है, एक डबल बॉन्ड यहाँ पे लगा दी, एक डबल बॉन्ड यहाँ पे, दोनों रिंग में एक एक डबल बॉन्ड आ रहा है, यानी कि दो रिंग के अंदर दो डबल बॉन्ड, इसलिए ये एनुलर डाइईन है। अब इसके बाद एनुलर डाइईन की मज़ीद दो टाइप्स हैं। एक होती है homo annular diene, homo annular dienes, और सेकंड नंबर पे हमारे पास आ सकती हैं जी हेट्रो एनुलर डाइईन्स। पहले नंबर पे होमो एनुलर डाइईन्स की बात कर लेते हैं। होमो एनुलर कौन सी होती हैं? It is a cyclic diene, it is a cyclic diene, cyclic dienes, dienes, sorry, it is cyclic diene, सही है, it is a cyclic dienes which contain, जो रखेंगे, which contain double bond in the same ring, double bond in the same ring, in the same ring, जिसमें डबल बॉन्ड एक ही रिंग के अंदर मौजूद। देखो वर्ड पे गौर करोगे ना आपको पता चल जाएगा। होमो मीन होता है सेम, होमो मीन क्या होता है? सेम। एनुलर मीन रिंग हो, di mean two, ene mean double bond, यानी कि जिसमें डबल बॉन्ड एक ही रिंग के अंदर मौजूद हो, इसको हम नाम देंगे होमो एनुलर डाइईन्स। मसलन मैं एग्जांपल यहाँ पर अगर कहूँ तो ये वाली हमारे पास एग्जांपल है होमो एनुलर डाइईन की, दोनों के दोनों डबल बॉन्ड एक ही रिंग के अंदर मौजूद हैं। ये हमारे पास नेक्स्ट एग्जांपल आ गई है होमो एनुलर डाइईन की। अगर मैं यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप लगा देता हूँ, यहाँ पे एक डबल बॉन्ड, यहाँ पे ये भी होमो एनुलर डाइईन है। इसके अलावा अगर और एग्जाम्पल देखनी है, मैं दो रिंग बना रहा हूँ, दो रिंग में एक ही रिंग के अंदर मैं डबल बॉन्ड बना रहा हूँ, ये देखो ये होमो एनुलर डाइईन है, यानी कि डबल बॉन्ड मौजूद है लेकिन सेम रिंग के अंदर मौजूद है, इसको कहते हैं होमो एनुलर डाइईन। इसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ आ जाती है वो है hetero annular diene. Hetero एनुलर डाइइन्स। अब हेट्रो एनुलर डाइइन्स कौन सी होती हैं? इसका बिल्कुल ऑपोजिट। देखो हेट्रो का मतलब होता है ऑपोजिट, डिफरेंट। हेट्रो मीन क्या होता है? डिफरेंट। एनुलर मीन होता है रिंग, डाई मीन होता है टू, ईन्स मीन होता है डबल बॉन्ड। यानी कि इसमें ऐसी एनुलर डाइइन जिसमें डबल बॉन्ड हो लेकिन दोनों के दोनों डबल बॉन्ड मुख्तलिफ रिंग्स के अंदर मौजूद हों, इसको नाम दे रहे होते हैं हेट्रो एनुलर डाइइन। इसकी अगर डेफिनेशन लिखें तो ये हमारे पास सिंपल सी डेफिनेशन है इसकी। It is a cyclic dienes, it is a cyclic dienes in which double bond, in which जिसमें double bond, double bond in which double bond is in conjugation, is in conjugation, जिसमें डबल बॉन्ड आपका कॉन्जुगेशन के साथ पाया जाता है, are present, are present in different ring, in different ring, मुख्तलिफ रिंग के अंदर कॉन्जुगेशन के साथ पाया जाता है। मसलन मैं यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ, यहाँ से एग्जांपल से अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। मेरे पास पहली एग्जांपल ये वाली है, ये मेरे पास पहली एग्जांपल आ गई है। ये देखो एक डबल बॉन्ड यहाँ पे, एक डबल बॉन्ड यहाँ पे। देखो मैंने कहा जी डबल बॉन्ड हो लेकिन कॉन्जुगेशन के साथ हो, इसको नाम देंगे हेट्रो एनुलर डाइइन्स का। देखो डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, यानी यहाँ पे कॉन्जुगेशन पाई जा रही है। सो it is a, देखो डबल बॉन्ड है लेकिन एक डबल बॉन्ड एक रिंग के अंदर है, एक डबल बॉन्ड एक रिंग के अंदर है। हेट्रो को इस तरह भी याद रख सकते हो कि ऐसी डाइइन्स होंगी जिसमें एक डबल बॉन्ड एक रिंग के अंदर होगा और एक डबल बॉन्ड एक रिंग के अंदर होगा। सो इसके अलावा एक और एग्जाम्पल देखें, ये वाली, ये हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल है। इसमें एक डबल बॉन्ड ये, एक डबल बॉन्ड ये, देखो दोनों कॉन्जुगेशन के साथ हैं। Single bond, double bond, single bond, double bond, इसके बाद फिर सिंगल बॉन्ड, यानी कि पहले सिंगल बॉन्ड आ रहा है, फिर डबल बॉन्ड आ रहा है, फिर सिंगल बॉन्ड आ रहा है, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, मतलब कॉन्जुगेशन है, डबल बॉन्ड कॉन्जुगेशन के साथ पाया जा रहा है। So it is a hetero annular dienes. एक और एग्जांपल लेता हूँ, सिर्फ ये चेक करना है कि ये हेट्रो एनुलर डाइइन है या नहीं है, बस और कुछ नहीं। देखो ये वाला, अब इसको हेट्रो एनुलर डाइइन नहीं कह सकते। देखो डबल बॉन्ड तो आपको मुख्तलिफ रिंग के अंदर है लेकिन कॉन्जुगेशन नहीं है, मतलब ये आपका डबल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड, फिर आगे सिंगल बॉन्ड, फिर आगे सिंगल बॉन्ड, फिर आगे सिंगल बॉन्ड, फिर आगे डबल बॉन्ड, मतलब ये कॉन्जुगेशन नहीं होती। कॉन्जुगेशन में डबल सिंगल डबल सिंगल इस तरह रिपीट होते हैं, उस चीज़ को हम नाम दे रहे होते हैं कॉन्जुगेशन का। इसके बाद एक नेक्स्ट टर्म है, वो है एंडोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। क्या है? एंडोसाइक्लिक Double bond, double bond. अब ऐसा डबल बॉन्ड जो रिंग के अंदर हो इसको एंडोसाइक्लिक डबल बॉन्ड कहते हैं। The bond which is present, the double bond, the double bond present inside the ring, inside the ring, जो रिंग के अंदर डबल बॉन्ड मौजूद है इसको हम नाम देंगे is called, is called endocyclic double bond. इसको एंडोसाइक्लिक डबल बॉन्ड का नाम दे रहे होते हैं। मसलन मेरे पास ये एग्जांपल है बेस्ट एंडोसाइक्लिक डबल बॉन्ड की। ये देखो रिंग है, उसके अंदर ही डबल बॉन्ड है, इसको नाम दे रहे होते हैं एंडोसाइक्लिक डबल बॉन्ड का। इसके बरक्स एक और भी है, वो है exocyclic double bond, exocyclic double bond, exocyclic double bond. अब एक्सो का मीन होता है बाहर, आउटसाइड। अब एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड ऐसा डबल बॉन्ड जो रिंग के बाहर हो, the double bond, the double bond which is present, which is present outside the ring, outside the ring, जो रिंग के बाहर हो उसको हम कहेंगे एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। अच्छा याद रखिएगा एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड के लिए एक कंडीशन होना ज़रूरी है। उसमें जो डबल बॉन्ड है उसका एक पोर्शन या S P two hybridised carbon atom ring का होना चाहिए। वन, ये कंडीशन है वन, अगर ये नहीं होगी तो वो एक्सोसाइक्लिक नहीं होगा। One S P two hybridized carbon atom of double bond, carbon atom of double bond is the part of ring, is the part of ring. ये रिंग का हिस्सा होना चाहिए। ये क्या होना चाहिए? रिंग का हिस्सा होना चाहिए। मैं यहाँ पे ना एग्जांपल लेता हूँ, एग्जांपल से अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। मेरे पास ये देखो, ये एक रिंग है, मैं डबल बॉन्ड यहाँ पे लगा देता हूँ। अब ये जो डबल बॉन्ड है, चलो जी इसको भी डबल बॉन्ड लगाओ। ये जो डबल बॉन्ड मैंने यहाँ पे लगाया ना, ये देखो इसका एक हिस्सा रिंग का हिस्सा होना चाहिए। डबल बॉन्ड दो कार्बन के दरमियान में होता है ना, उसका एक कार्बन रिंग का, रिंग वाला होना चाहिए और दूसरा कार्बन किसी और का होना चाहिए। इसको डबल बॉन्ड कहेंगे एक्सोसाइक्लिक। वरना अगर इस तरह आ रहा है ना, अगर इस तरह आ रहा है, इसमें कोई पूछे कि इसमें कितने एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है, इसमें कोई भी एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपके रिंग का हिस्सा नहीं है। ये एंडोसाइक्लिक एक लिहाज से एंडोसाइक्लिक है, एक्सोसाइक्लिक कोई भी नहीं है। सही है। एक और एग्जांपल मैं यहाँ पे दे देता हूँ। मैं कहता हूँ मेरे पास ये वाला एक रिंग है, मैं यहाँ पे डबल बॉन्ड बनाता हूँ। यहाँ पे क्या बनाया, ये मेरे पास डबल बॉन्ड है। अब याद रखिएगा मैंने कहा जी ये देखो ये वाली रिंग, मैं इसको थोड़ा सा ना नॉमिनेट कर लेता हूँ ताकि बात समझ में आ जाए। ये मेरे पास रिंग है, एक, और ये हमारे पास, इसको मैं ए का नाम दे देता हूँ, इसको बी का नाम दे देता हूँ। इस रिंग के हवाले से देखोगे ना, ये जहाँ पे डबल बॉन्ड बना हुआ है उसका एक हिस्सा रिंग वाला है, यानी एक हिस्सा उसका रिंग के साथ अटैच होना चाहिए डबल बॉन्ड का, तो फिर ही हम उसको एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड कहेंगे। इसका one S P two hybridise carbon carbon atom of double bond is a part of ring. इसका मतलब ही ये है कि आपका जो डबल बॉन्ड है उसका एक पार्ट आपके रिंग के साथ जुड़ा होना चाहिए, दूसरा पार्ट जहां मर्जी हो। सही है, एक पार्ट अगर जुड़ा होगा तो उसको हम नाम देंगे एक्सोसाइक्लिक। सही, ये वाला डबल बॉन्ड बी के हवाले से एक्सोसाइक्लिक है, एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, और ए के हवाले से एंडोसाइक्लिक है, एंडोसाइक्लिक। एंडोसाइक्लिक में आपके डबल बॉन्ड के दोनों के दोनों हिस्से रिंग के अंदर होते हैं। देखो ये वाला हिस्सा भी रिंग के अंदर है, इस रिंग के साथ जुड़ रहा है, और ये वाला हिस्सा भी इस रिंग के साथ जुड़ रहा है। सो ए के लिहाज से एंडोसाइक्लिक है, बी के लिहाज से एक्सोसाइक्लिक है। ये चंद एक चीज़ें याद रखो। इसका बाद मेन आप कैलकुलेशन स्टार्ट करेंगे। मैंने ये सारी की सारी चीज़ें समझाई क्यों हैं, इसको समझाने का मेन मकसद ही ये था कि आप नेक्स्ट जब जाएं वहाँ पे मैं डायरेक्ट इस्तेमाल करूँगा होमो एनुलर डाइइन्स के लिए जो वैल्यूज़ होती हैं वो कौन कौन सी होती हैं। सिर्फ वैल्यूज़ मैं बताऊंगा, आगे काम स्टार्ट कर दूंगा, फिर आगे जाऊंगा वैल्यूज़ बताऊंगा, काम स्टार्ट कर दूंगा। हेट्रो एनुलर डाइइन्स के लिए क्या वैल्यू होती है वो वैल्यू लिखूंगा, उस कंपाउंड के लिए लैम्डा मैक्स की वैल्यू मालूम कर दूंगा। सो, आपको जब भी मैं वर्ड एंडोसाइक्लिक, एक्सोसाइक्लिक का पता होना चाहिए, एसाइक्लिक का, एनुलर डाइइन्स का, होमो का पता होना चाहिए, हेट्रो का पता होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, अगर इन चीज़ों का पता नहीं है ना, आप कभी भी, मैं यहाँ पे शर्त लगा के कह सकता हूँ, आप कभी भी किसी कंपाउंड की लैम्डा मैक्स नहीं मालूम कर सकते। So it is the most important lecture. अगर ये लेक्चर आपका अच्छे तरीके से क्लियर है तो हम आगे जा सकते हैं, अगर नहीं तो इसको दोबारा फिर एक दफ़ा सुन लीजिएगा। मेन चीज़ें हमारे पास diene, conjugated diene, acyclic, खुसूसन acyclic diene, hetero annular diene, homo annular diene, endocyclic double bond और एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड, इनका नाम याद रखना है। सही है। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मैं फिर कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका पूरे का पूरा WoodwardFieser Rule इसी के ऊपर बेस करता है। तो इसका एक स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लो, हम इसके बाद नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। चलो जी, अब नेक्स्ट हमारे पास आ जाती है जी कुछ वैल्यूज़ आपने याद करनी है। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने ए साइक्लिक कॉन्जुगेटेड डाइइन क्या होती है, homo annular diene, hetero annular diene, ये सारी की सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। अब ना आपने करना क्या है कि कुछ वैल्यूज़ याद कर लो। ए साइक्लिक कॉन्जुगेटेड डाइइन के लिए लैम्डा मैक्स की वैल्यू होती है 217 नैनोमीटर होमो एनुलर डाइइन के लिए 253 होती है, हेट्रो एनुलर डाइइन्स के लिए 214 नैनोमीटर होती है। इसके बाद कुछ इंक्रीमेंट है, ये वैल्यूज़ बाद में हम ऐड करते हैं। से ईच अल्काइल सब्सटीट्यूएंट, ये अभी पता चल जाएगा अल्काइल सब्सटीट्यूएंट कौन सी चीज़ होती है, उसके लिए पाँच नैनोमीटर ऐड करनी है। रिंग रेजिड्यू, अगर हमारे पास रिंग वाली स्ट्रक्चर उसके अंदर कुछ रिंग रेजिड्यू होते हैं, उसके लिए पाँच नैनोमीटर वैल्यू है। इसके बाद एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड के लिए पाँच नैनोमीटर है और डबल बॉन्ड एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन, यानी डाइइन्स के अलावा अगर एक और डबल बॉन्ड आ जाता है तो उसके लिए हम थर्टी नैनोमीटर ऐड करते हैं। इसके बाद कुछ ऑजोक्रोम है, अगर ये वाले फंक्शन ग्रुप आपको नज़र आते हैं तो आपने कुछ ये वाली वैल्यूज़ ऐड करनी है। अगर ओ आर फंक्शन ग्रुप मौजूद है तो six nanometre, S R function group है तो थर्टी नैनोमीटर, क्लोराइड है तो पाँच नैनोमीटर, ब्रोमाइड है तो पाँच nanometre, N R two function group मौजूद है तो सिक्सटी नैनोमीटर, अगर ये वाला फंक्शन ग्रुप मौजूद है तो आपने वहाँ पे कोई चीज़ ऐड नहीं करनी। यह था जी हमारे पास कुछ वैल्यूज़, इनको रट्टा लगाना पड़ेगा, इनका कोई भी तरीकाकार नहीं याद करने का, रट्टा लगाओगे तो।